नमस्कार, मैं हूं रौनक पारेख और आप देख रहे हैं पंजाब केसरी Rajasthan. इस समय हम मौजूद हैं सुडाला में, जहां पर कल घटना हुई है वो सबसे बड़ी है। sukhdev singh gogamedi, जिन्हें आप जानते हैं, राष्ट्रीय Rajput karni sena के वो अध्यक्ष थे। इस समय हम मौजूद हैं उनके घर के यहाँ पर। कल जो पूरा घटनाक्रम हुआ है वो किस तरह हुआ, क्या हुआ, उसके बारे में थोड़ा हम आपको बताएंगे। फिलहाल ये उनका घर है जहाँ पर कल पूरी घटना है वो घटित हुई है। sukhdev singh gogamedi को गोली है वो मारी गई है। इसमें कुछ निशान हम आपको दिखाएंगे वहाँ पर कि वहाँ पर एक गोली थी, गोली लगी थी, वहाँ पर एक निशान था। उसके अलावा वहाँ पर तमाम सिक्योरिटी कैमरे हैं यहाँ पर लगे हुए हैं। फिलहाल आपको बता दें कि कल sukhdev singh gogamedi है उनको लगभग तीन से चार है वो गोली मारी गई थी। एक वीडियो जो सीसीटीवी फुटेज थे वो निकलकर सामने आया था, उसमें ये बताया गया था और जो दिख रहा था उसमें था कि कम से कम दो से तीन लोग उनसे यहाँ पर मिलने आए थे। लगभग दस मिनट तक उनसे बातचीत की। बातचीत करने के बाद जैसे ही वो उठे वहाँ पर उन्होंने गोलीबारी करनी शुरू कर दी। लगभग इस वीडियो के अंदर तमाम जानकारी है वही दिखाई गई है। उसके अलावा इस गली की अगर बात कर ले, तमाम लोग हैं यहाँ पर रहते हैं। गली के लोगों से भी हमने बात करी थी और उनसे बात करने के बाद यही लगा, यही पता लगा कि sukhdev singh gogamedi थे। आसपास उनकी लोगों से बातचीत थी, काफ़ी बढ़िया थी, लोग उनसे मिलते जुलते भी थे, काफ़ी लोग यहाँ पर मिलने के लिए आते भी थे। फिलहाल एक गली का नज़ारा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर गली है, तमाम लोग हैं। कल की घटना घटने के बाद में फ़िलहाल लोग हैं बाहर नहीं निकल रहे हैं। धीरे धीरे कुछ कुछ लोग हैं धीरे धीरे करके बाहर निकल रहे हैं और लोगों से हम बात करने की हमने कोशिश भी की थी, लेकिन फ़िलहाल वो घर के अंदर ही हैं, घर से बाहर है, वो नहीं निकल रहे हैं। कल जिस तरह का घटनाक्रम Rajasthan में घटा है उसके बाद पूरे प्रशासन में हड़कंप है वो मच गया है। लेकिन जैसे ही ये सीसीटीवी फुटेज बाहर आया था, उस फुटेज के बाहर आने के बाद में पुलिस एक्शन में आई और उसमें एक हमलावर की मौत हो गई और दो को पुलिस ने पकड़ लिया है। तमाम छानबीन है आगे पुलिस कर रही है। इस घटना के बाद में पूरे प्रदेश में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। इस समय भी जयपुर में मेट्रोमास हॉस्पिटल है जहां पर sukhdev singh gogamedi की बॉडी को रखा गया है, वहां पर भी लगातार विरोध है समाज की ओर से किया जा रहा है। तमाम नेता है वहां पहुंच रहे हैं।
कुछ देर पहले गेरा सिंह मलिंगा भी वहां पहुंचे थे और उन्होंने भी सीधे तौर पर प्रशासन पर आरोप लगाए कि इनपुट मिलने के बाद भी प्रशासन ने एक्शन क्यों नहीं लिया है। फिलहाल सुखदेव सिंह गोगामेडी है, उनको लेकर के लगातार समाज की ओर से विरोध है वो किया जा रहा है। उनके घर के यहाँ पर फिलहाल सिक्योरिटी पर्पस को लेकर के अंदर जाने की अनुमति नहीं है, लेकिन फिलहाल घर का जो नज़ारा हमने आपको दिखाया वहाँ पर गोली के निशान हैं। सिक्योरिटी को लेकर के वहाँ पर कैमरे थे, सुखदेव सिंह गोगामेडी ने यहाँ पर लगा रखे थे और जिस कमरे में वो बैठे थे वहाँ का नज़ारा भी है, हमने आपको दिखाया है कि आखिर किस तरह से वहाँ पर घटना हुई थी। एक बार फिर आपको मैं दिखाता हूँ, जब गोली मारने के बाद जैसे ही हमलावर वहाँ से बाहर निकले, उस गेट, इस नीली गाड़ी के आगे जो गेट है वहाँ से निकल कर के वो बाहर आए और इस तरफ यहाँ पर आगे आकर भागे थे। और पीछे आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर एक गली है जहाँ से निकल कर है वो आगे निकले हैं और यहाँ से गली से जैसे ही वो आगे बाहर निकलेंगे तो वहाँ पर बाहर निकलने के बाद में सीधी मेन रोड है जहाँ से वो भागकर वहाँ पर निकल गए थे। फिलहाल जो भी घटना कल प्रदेश में घटी है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान करने वाली है और प्रशासन पर सवाल उठाने वाली है। फिलहाल जो दो आरोपी हैं उनको पकड़ लिया गया है। पुलिस लगातार अपनी तरफ से छानबीन है वो कर रही है। क्या और अपडेट निकल कर के सामने आएगी उसकी जानकारी हम आपको लगातार देते रहेंगे, लेकिन फिलहाल सुखदेव सिंह गोगामेडी के घर के बाहर का जो नज़ारा है वो सीधा हमने आपको दिखाया है। हम कोशिश करेंगे कि जो इस मामले के आरोपी थे उनके घर का नज़ारा, उनका घर कहाँ पर है, तमाम जानकारी है हम आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट कृष्णा शर्मा के साथ रौनक पारिक, Punjab Kesari TV, जयपुर।